मेरे YouTube channel basic information में आपका स्वागत है। आज मैं बताने वाला हूं कि SBI के न्यू ATM card का ATM pin आप एटीएम मशीन में जाकर कैसे बनाएंगे। इसका मैं कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने नज़दीकी SBI के कोई भी एटीएम मशीन में जाएंगे। इसके बाद आप अपने ATM card को एटीएम मशीन में इस तरह से डालेंगे। इसके बाद आपके सामने स्क्रीन में दो ऑप्शन शो होगा, पहला है डोमेस्टिक, दूसरा है इंटरनेशनल। आप पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे, डोमेस्टिक को। इसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रीन में यस और नो का ऑप्शन शो होगा, यहाँ पर आप यस वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रीन में लैंग्वेज का ऑप्शन शो होगा, मैं यहाँ पर इंग्लिश वाले लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप अपना ATM pin को बनाने के लिए यहाँ पर आप पिन जनरेशन वाले ऑप्शन को टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपसे आपका अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर को सही से डाल देंगे। मैं यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर को सही से डाल देता हूँ। अकाउंट नंबर को सही से डालने के बाद यहाँ पर आप प्रेस if correct वाले ऑप्शन को टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपसे आपके अकाउंट में रजिस्टर मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है, यहाँ पर आप अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर को डाल देंगे। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप फिर से प्रेस if correct वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपका ATM pin दो स्टेप में बनेगा। पहला स्टेप में आपको ओटीपी जनरेट करना होता है, जो आपने अभी कर दिया, और दूसरा स्टेप में आपको ओटीपी को डालकर अपना ATM pin को बनाना होता है। तो चलिए दूसरा स्टेप को अब शुरू करते हैं। यहाँ पर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर चार डिजिट का ओटीपी आया होगा। ये ओटीपी आपको स्पेलिंग नंबर से इस तरह से दिया होगा। यहाँ पर आप फिर से आप अपने ATM card को एटीएम मशीन में इस तरह से डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप डोमेस्टिक वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप यस पर टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ से आप अपना लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर इंग्लिश पर टच कर देता हूँ। दूसरा स्टेप में आप अपना ATM pin को बनाने के लिए यहाँ पर आप बैंकिंग वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। इसके बाद आपको स्क्रीन में कई सारा ऑप्शन शो होगा। यहाँ पर आप अपना ATM pin को बनाने के लिए यहाँ पर आप पिन चेंज वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। मैं यहाँ पर कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप 10 से लेकर निन्यानवे के बीच में कोई भी दो नंबर को दबा देंगे और यहाँ पर यस पर टच कर देंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया होगा उसे यहाँ पर आप डाल देंगे। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप कोई भी चार डिजिट नंबर डालकर आप अपना ATM pin को बना लेंगे। मैं यहाँ पर ATM pin को बना लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपने जो ATM pin को रखा था सेम यही चार डिजिट नंबर को यहाँ पर आप फिर से डाल देंगे। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रीन में आपका ATM pin सेट होने का कंफर्मेशन शो होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांजैक्शन कंप्लीट, यानी आपका ATM pin सेट हो चुका है। यहाँ से आप अपना ATM card को निकाल लेंगे। मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। मेरा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कर दें।
और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो और बेसिक नॉलेज आपको आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।